नमः संस्कृताय बच्चों, आप सबका पुनः स्वागत है। आज हम सब आपके पाठ के संस्कृत के का, का जो बुक है उस पाठ उस पाठ में जो है चौथा पाठ का हम करेंगे अभ्यास कार्य आज। तो आइए शुरू करते हैं चतुर्थ पाठ है जिसका नाम है मधुराः श्लोकाः। पहला प्रश्न, लिखंतु आम अथवा न, अर्थात पाठम पठित्वा लिखंतु आम अथवा न। पाठ को पढ़ करके बताना है कि क्या सही और क्या गलत है। पहला है सदा मधुरम वक्तव्यम, सदा हम अर्थात हमेशा मधुर मीठा बोलना चाहिए, तो इसका उत्तर होगा आम। यहाँ पे उत्तर लिखा गया है ये। दूसरा, सदा परिश्रम करणीय, सदा परिश्रम करना चाहिए, इसका उत्तर होगा आम। तीसरा, परोपकार न करणीय, अर्थात क्या परोपकार हमें नहीं करना चाहिए, तो नौ का उत्तर हमेशा नौ में ही आता है, यहाँ पे होगा नौ। संपूर्ण पृथ्वी एवं परिवार, पूरी पृथ्वी परिवार के समान होती है, तो यहाँ पे हो जाएगा आम। जनाः प्रिय वाक्येन प्रसन्ना भवन्ति, लोग प्रिय वाक्य से प्रसन्न होते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा आम। और छठा, सज्जनैः सह मित्रता करणीया, अच्छे लोगों के साथ दोस्तियाँ करनी चाहिए, तो इसका भी उत्तर हो जाएगा आम। आगे है प्रश्न संख्या दो, रिक्त स्थानानि पूरयन्तु, खाली स्थान को जो है भरना है और मंजूषा में से शब्दों को लेके भरना है, बट आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके सुविधा के लिए यहाँ पे उत्तर लिख दिया गया है। कदापि अप्रियम न वक्तव्यम, तो यहाँ पे होगा कदापि डैश न वक्तव्यम, तो यहाँ पे हो गया उत्तर आपका कदापि अप्रियम न वक्तव्यम। दूसरा, शिष्टा जनाः परिहिताय सुखम त्यजन्ति। तीसरा हो जाएगा परिश्रमेण कार्याणि सिद्ध्यन्ति। चौथा, जनाः प्रिय वाक्यैः प्रसन्नाः भवन्ति। और पांचवा, सज्जना नाम मित्रता शीतला भवति। तो ये सभी आंसर हैं जो लाल अक्षर में दिख रहा है, ये सभी आंसर है, आप इसको देख करके आसानी से कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन पे। उचितम पर्याय शब्द चित्वा लिखंतु। पर्याय मतलब समान अर्थ वाले शब्द। पहला है सज्जनः, इसका हो जाएगा सुजनः। दूसरा उद्यमेन परिश्रमेन। तीसरा जंतवः प्राणिनः। चौथा है भाषणे वचने, इसका हो जाएगा भाषणे। और पांचवा है लोके, इसका हो जाएगा पर्याय संसारे। तो ये बहुत ही आसान कार्य है, ये बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार, एतेषां प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्न के उत्तर एक पद में जो है देना होता है। प्रश्न पढ़िए और एक पद में उत्तर दीजिए, ये इसका मतलब होता है। तो प्रश्न के आगे आप देख सकते हैं कि ये लाल कलर में आपको जो शब्द लिखे गए हैं ये क्या है, ये आपके उत्तर है, ये आपके आंसर है। पहला प्रश्न है, के परोपकाराय सुखम त्यजंती, परोपकार के लिए कौन सुख अपने सुख का त्याग कर देते हैं, तो श्रेष्ठ जना, अच्छे लोग। दूसरा, कार्याणि केन सिद्ध्यन्ति, तो कार्याणि कैसे सिद्ध होते हैं, तो उद्यमेन या फिर परिश्रमेण भी यहाँ पे हो सकता है, आप लिख सकते हैं परिश्रमेण भी।
कीदृशं वचनं वक्तव्यम, कैसे कैसे वचन बोलने चाहिए? तो सत्यम मधुरम। चौथा, वचने का न भवेत, वचन में क्या नहीं होना चाहिए? तो दरिद्रता, अर्थात हमें अच्छे वचन बोलने में कोई कमी नहीं करनी चाहिए, हमेशा अच्छी वाणी बोलनी चाहिए। और पांचवा है, का शीतला भवती, क्या शीतल होती है, मतलब क्या अच्छा होता है? तो साधु संगति, मतलब अच्छे लोगों की संगति हमेशा क्या होता है, शीतलता देने वाली होती है, अर्थात हमें उससे अच्छाई ही मिलती है। तो इस प्रकार से चौथा प्रश्न हो गया। आगे हम चलते हैं प्रश्न संख्या पाँच पे। एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि पूर्णवाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्नों के उत्तर आपको पूरे वाक्य में लिखने होते हैं। तो पहले आप देख रहे हैं कि लाल अक्षर में जो है वो प्रश्न है आपका, उसके नीचे जस्ट नीचे आपको ब्लैक जो अक्षर दिख रहा है, काला अक्षर दिख रहा है, वो उसका आंसर है। और उ उ लिखा हुआ है मतलब उत्तर है वो। मृगाः कुत्र न प्रविशन्ति, मृगाः मतलब जीव, मृग कहाँ नहीं प्रवेश करते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा मृगाः सिंहस्य मुखे न प्रविशन्ति, मृग सिंह के मुख में प्रवेश नहीं करते हैं। इस प्रकार से आप चाहें तो थोड़ा बड़ा अगर लिखना हो तो आप लिख सकते हैं मृगाः सुप्तस्य सिंहस्य मुखे न प्रविशन्ति, मृगाः सुप्तस्य सिंहस्य मुखे न प्रविशन्ति, अर्थात मृग सोए हुए सिंह के मुख में प्रवेश नहीं करते हैं। तो ये भी इसका उत्तर हो सकता है। दूसरा, केशाम वसुधैव कुटुम्बकम भवति, किनके लिए पूरी पृथ्वी कुटुंब के समान है, परिवार के समान होती है? तो यहाँ पे उत्तर है उदार चरिता नाम वसुधैव कुटुम्बकम भवति। जो बड़े हृदय वाले होते हैं, जिनका हृदय बहुत विशाल होता है, उन लोगों के लिए पूरी पृथ्वी कुटुंब के समान अर्थात परिवार के समान होती है। तीसरा प्रश्न है, प्रिय वाक्य वरदाने प्रदानेन के तुष्यन्ति, प्रिय वाक्य प्रदान करने से कौन खुश होते हैं, कौन प्रसन्न होते हैं? तो उत्तर हो जाएगा प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे जंतवः तुष्यन्ति। जित दुनिया में जितने भी जीव हैं, चाहे मनुष्य हो या फिर पशु पक्षी हो या कोई भी हो, प्रिय वचन से सभी जो है तुष्ट होते हैं अर्थात खुश हो जाते हैं। चौथा, सज्जनाः सदा कीदृशं वदन्ति, अच्छे लोग हमेशा कैसा बोलते हैं? तो उत्तर होगा सज्जनाः सदा सत्यम प्रियम वदन्ति, अर्थात अच्छे लोग हमेशा जो है सत्य और प्रिय जो है वो बोलते हैं। और पांचवा प्रश्न है, लोके चंदनात् अपि शीतलम किम, लोके चंदनात् अपि शीतलम किम, इस दुनिया में, इस संसार में चंदन से भी अधिक शीतल क्या है? तो यहाँ पे चंद्रमा चंदनात् अपि शीतलम, अर्थात चंद्रमा जो है चंदन से भी अधिक शीतल होता है। प्रश्न संख्या छः है, स्थूल पदानाम स्थानेषु कोष्ठकात् उचितं पदम चित्वा प्रश्न वाक्यानि लिखन्तु वदन्तु च। ये आपको प्रश्न बनाने होते हैं।
मतलब जो स्थूल पद हैं आपके बुक में देखिएगा, उसके स्थान पे हमें प्रश्न बनाना होता है उसके आधार पर। जैसे यहाँ पे है मृगाः सिंहस्य मुखे न प्रविशन्ति, तो यहाँ पे हो जाएगा के सिंहस्य मुखे न प्रविशन्ति। और एक बात और, जैसे ही आप ये लिखेंगे उत्तर के मृगाः सिंहस्य मुखे न प्रविशन्ति, इसके अंत में आप प्रश्न सूचक चिन्ह ये वाला जरूर लगा लेंगे, क्योंकि ये लगाएंगे तो प्रश्न आपका बन जाएगा। दूसरा है जंतवः जंतवः केन प्रिय वचनेन तुष्यन्ति, तो यहाँ पे हो जाएगा जंतवः आपको प्रिय वचनेन तुष्यन्ति हो जाएगा, तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा जंतवः केन, इसका उत्तर हो जाएगा केन, इस प्रकार से लिख सकते हैं के और ना, केन, जंतवः केन तुष्यन्ति। तीसरा है लोके लोके चंदनम शीतलम भवति, तो यहाँ पे हो जाएगा लोके किम शीतलम भवति, यहाँ पे किम हो जाएगा। चौथा है चंद्रमा कस्मात् चंदनात् अपि शीतलम भवति, तो यहाँ पे चंद्रमा कस्मात् अपि शीतला भवति, यहाँ पे हो जाएगा। और पांचवा है साधु संगति ही चंद्र चंद्रयोः मध्ये शीतला भवति, तो यहाँ पे हो जाएगा का का चंद्र चंद्रयोः मध्ये शीतला भवति। इस प्रकार से ये प्रश्न संख्या छः जो है आपका हो गया। अगला है प्रश्न संख्या सात। इसमें क्या करना है, बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत ही आसान है। उचितम भावम इति चिन्ह चिन्हम चिन्हितम कुर्वन्तु। ऊपर जो लाल कलर में जो अक्षर लिखे गए हैं ये वाला, इसका सही भाव सही अर्थ क्या होता है, इसमें दोनों में से कोई एक सही है, आपको टिक कर देना है। जैसे कि लघु चेतसाम, लघु चेतसाम मतलब क्या होता है, जिसका हृदय लघु होता है, है ना, तो इसका उत्तर पहला हो जाएगा ये वाला, ऐसे आप टिक कर देंगे। दूसरा है सर्वे तुष्यन्ति जंतवः, सभी जंतु तुष्ट होते हैं, खुश हो जाते हैं, इसका मतलब क्या हो जाएगा, पहला सर्वे प्राणिनः प्रसन्ना भवन्ति। ग नंबर है शीतला साधु संगति ही, मतलब साधु की संगति जो है शीतल होती है, तो इस प्रकार से जो है क्या हो जाएगा, इसमें सज्जना नाम संगति शीतम यच्छति, ये नहीं होगा, तो दूसरा हो जाएगा सज्जना नाम संगति सुखम यच्छति, मतलब अच्छे लोगों की संगति से हमें सुख की प्राप्ति होती है। तो प्यारे बच्चों, ये आपका चतुर्थ पाठ का जो, जो जितने भी कार्य थे वो पूरे होते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे जो है।